माबाप जिस रमजान को मरा समझ करने जा रहे थे चालीस हुआ वे जिन्दा लोट कर घार आया उत्रपदेश के कौसामभी जिले में एक बेहती चौका देने वाला मामला सामने आया है चाहेक मुस्लिम परिवार ने अपना बेटा समझ कर उसे कपर में दफनाया था वेब रहस्पतिवार को उस वक्त लोट आया जब परिवार के लोग उसके चालिसवे यानि अंतिम संसकार के बाद वाले कार्टम की फतेहा की तैयारी कर रहे थे तरसल 11 जून को सैनिको तवाली छेत्र के रेलवे श्टेसन के पास रेलवे ट्रैक पर एक आग्यात यूवक का सब मिला था सूचना पर पहुंची पुलिस ने सब को कपजे में लेकर पोश्ट मार्टम के लिए बेज दिया था पुलिस द्वारा सब की सिनाक्त कराने के दोरान विजली पुर गाओं की रहने वाली सफी कुे ने उसे अपने बेटे रमजान के रूप में पहचाना जिससे पोश्ट मार्टम होने के बाद पुलिस द्वारा सब को परजनों को सौप दिया था उसके बाद पिता सब्वीर ने सब को गाउं के ही कब्रिस्तान में मुस्लिम रीद रिवाज के साथ दफन कर दिया वह दूसरी करब जिस सब को रमजान समझ कर सब्वीर ने दफना दिया था एक माबाद फते पुर्जनपत में रहने वाले संतराज ने पोतवाली पहुँचकर उसे अपने बेटे सूरज का सब होने का दावा कर दिया जिस संग्यान में लेते हुए जिलारिकारी सुजीत कुमार ने सब कबरे से निकाल कर डियेने टेस्ट कराने के आदेश दिये थे लेकिन डियेने रिपोर्ट आने से पहले ही रमजान के साकुसल घर वापस आने से जहां घरवालों में खुशी का महौल है तो हैं दूसरी दरब बेटे की गुमसुत की को लेकर संतराज को डियने रिपोर्ट का बेसबरी से इंतचार है फिलाल तो डियने रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा कि कबर में दफन सब सूरज का है या नहीं उत्तर प्रदेश कौसांबी से कुल्दी दुरुवेदी की खास पूर्ट है में सब्सक्राना तो बस गये हैं तो देख गया है हाँ लोग यह कहते हैं कि इस तक लोग नहीं मान जाए थी अम्मत अमिरा